Hello Friends, आज की वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बात करेंगे कि आप अपने पीसी या लैपटॉप में, अपने कंप्यूटर में Windows 10 कैसे डाउनलोड करेंगे फ्री में, 100% फ्री में। आप अपने पीसी या कंप्यूटर में या लैपटॉप में Windows 10 कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसे कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं बिना किसी की हेल्प के, खुद ही फ्री में। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे हम Windows 10 यहाँ पर डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम में आना है। मैंने यहाँ पर अपना गूगल क्रोम ओपन किया हुआ है। गूगल क्रोम में आने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है Windows 10 डाउनलोड। यहाँ पर आपको टाइप करना है Windows 10 डाउनलोड और उसके बाद यहाँ पर आपको इसको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं फर्स्ट वाला ऑप्शन download Windows 10, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखिए हमारे पास जो माइक्रोसॉफ्ट की जो साइट है वो ओपन हो जाएगी, सॉफ्टवेयर डाउनलोड यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड आना है, यहाँ पर अपडेट नाउ का ऑप्शन है और उसके नीचे एक जो ऑप्शन देख रहे हैं क्रिएट Windows 10 इंस्टॉलेशन और मीडिया, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं डाउनलोड टूल नाउ, तो यहाँ पर आपको ये एक जो है टूल जो है डाउनलोड करना होगा। तो चलिए अभी हम इसे डाउनलोड कर सक-, कर लेते हैं, जिससे हम अपनी Windows 10 को डाउनलोड करेंगे। तो अभी हम यहाँ से अपने टूल को डाउनलोड कर लेते हैं। मैं इस पर करता हूँ इसे डाउनलोड। अभी हमारा जो टूल जो है देखिए डाउनलोड भी हो गया, कितना फास्ट। अब हम इसे डाउनलोड में चलते हैं। तो अभी हम अपने डाउनलोड में, मैंने यहाँ से ओपन किया हुआ है। तो ये रहा हमारा टूल जिसे हमें हमने डाउनलोड किया था। अभी हम यहाँ से इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आपको इसे रन करेंगे और ये हमारा जो टूल जो है अभी यहाँ से इंस्टॉल होगा। उसके बाद हम Windows 10 डाउनलोड कैसे करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। तो टूल है वो अभी यहाँ पर इंस्टॉल होने लगा है, तो हम यहाँ से इसे कर देंगे एक्सेप्ट। तो अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर अभी हमें यहाँ पर अपनी जो Windows 10 है वो डाउनलोड करनी है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं हमें यहाँ पर आप नीचे वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं create installation media USB flash drive, DVD और ISO file. तो हमें ISO file download करनी है क्योंकि हम अपनी विंडो जो ISO file जो हमारा जो विंडो का सेटअप है हम उसे एक पेन ड्राइव में बूटेबल करेंगे। तो अभी आपको यहाँ पर जो सेकंड वाला ये देख रहे हैं आपको इस पर ISO file file पर जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम कर देंगे इसको नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से आप इसको यहाँ से हम अनचेक करेंगे और ये देखिए हमारे पास जो आ गया है लैंग्वेज का आ गया है, तो मैं इसे यहाँ से यही रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर Windows 10 और यहाँ से आपको जो ऑप्शन देख रहे हैं आप Windows 10 जो डाउनलोड करना चाहते हैं वो 32 बिट में करना चाहते हैं या 64 बिट में या फिर बहुत मतलब यानी कि दोनों में। तो मैं यहाँ से अभी इसको 64 बिट में डाउनलोड करना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ से मैं इसको कर दूँगा नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद हमें जो मैंने जैसे कि मैंने आपको बताया था हमें ISO file download करनी है, तो मैं यहाँ पर ISO file पर क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ से इसको कर दूँगा नेक्स्ट। और ये देखिए अभी हम यह ये हमसे पूछ रहा है कि आप अपनी जो Windows 10 की जो फाइल है, जो ISO file है, उसे आप कहाँ पर डाउनलोड करना चाहते हैं। तो आप जहाँ भी अपने Windows 10 की फ़ाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं वो यहाँ से अपनी जो ड्राइव है उसे सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर अभी यहाँ पर डेस्कटॉप सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसे कर देता हूँ सेव। और ये देखिए हमारी जो Windows 10 का जो सेटअप है वो यहाँ पर डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। तो इस तरह से आप अपनी Windows 10 जो है फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपने पीसी या लैपटॉप में इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी हमारी जो Windows 10 की जो ISO file है वो डाउनलोड होनी शुरू हो गई है। इस तरह से आप अपने पीसी में, अपने लैपटॉप में Windows 10 डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में और उसे खुद ही इंस्टॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी ISO file को, जो आपने Windows 10 की ISO file जो डाउनलोड की है, उसे पेन ड्राइव में कैसे बूटेबल करते हैं और उस पेन ड्राइव से अपने पीसी में जो है Windows 10 को कैसे इंस्टॉल करते हैं। और उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना एंड शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।